नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty और bank Nifty के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे। आज का दिन एक कंसोलिडेशन का दिन रहा यहाँ पे और कल का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कैसा रह सकता है उस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले मार्केट एट 11 की बात करें तो मैंने आपको एक पॉइंट बताया था कि आपको एक अच्छा मूव मिल सकता है अगर Nifty 18,200 के ऊपर सस्टेन कर जाता है, यानी ये लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट था। और मैंने नीचे आपको बताया था कि आपके पास जो सपोर्ट के तौर पे जो लेवल है वो आपका ये है। अब आप देख रहे हो इसी के रेंज में इसने आज कामकाज किया है, तो एक कह सकते हैं कंसोलिडेशन का दिन एक अच्छा रहा यहाँ पे। और जो क्लोजिंग आई है वो आपकी 18,200 के करीब की आई है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि ऑलमोस्ट डे हाई पे जाके Nifty बंद हुआ है। तो इसका मतलब क्या है कि कल का ट्रेडिंग सेशन या फिर परसों का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए एक ट्रेंडिंग ट्रेडिंग सेशन रह सकता है। फिर Nifty अराउंड 18,450 तक जा सकता है। मोस्ट प्रोबेबली जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि कल का एक दिन अच्छा रह सकता है। क्यों रह सकता है? क्योंकि आपको जैसा कि मैंने बताया कि एक प्री बजट रैली आ सकती है 300 से 400 पॉइंट की। तो 300 पॉइंट का अगर मार्केट को यहाँ से चलना है तो जाहिर सी बात है अठारह दो सौ से 300 पॉइंट ऐड करते हैं तो अठारह पाँच सौ, अठारह छः सौ तक Nifty जा सकता है। तो इसको अगर अठारह पाँच सौ तक जाना है अगले 4-5 ट्रेडिंग सेशन में तो कल एक इसको मूव देना पड़ेगा, कल या परसों में इसको एक मूव देना पड़ेगा अपसाइड का। अगर ये कल परसों अपसाइड का मूव नहीं दे सक पाएगा तो फिर चांसेस इसके हो सकते हैं कि ये दोबारा से नीचे की तरफ चला जाए। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। bank Nifty भी सेम मैंने आपको एक लेवल बताया था कि आपका जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो आपका ये हाई है। अगर आप देखोगे थोड़ा सा आधा घंटे का चार्ट है, अगर आप यहाँ से एक ट्रेंड लाइन खींचोगे, जिस ट्रेंड लाइन के पास ये अटक रहा था आपका ये ट्रेंड लाइन है, ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो ये इस ट्रेंड लाइन के आसपास ये कहीं अटक रहा था। तो जाहिर सी बात है इसी के आसपास ये अभी भी ट्रेड कर रहा है। तो ये अगर ब्रेक करता है तो डेफिनेटली आपको एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिल सकता है, यानी अच्छा मार्केट आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि देखो यहाँ पे इसने मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है, तो चांसेस अब बन सकते हैं कि एक ट्रेंडिंग मूव कल के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकता है। बट इसको हम डीपली समझेंगे थोड़ा सा। सबसे पहले हम ऑप्शन चेन डाटा देखते हैं। ऑप्शन चेन डाटा में अगर हम देखें यहाँ पे तो करेंटली अगर आप देखोगे अठारह दो सौ की जो पुट है वहाँ पे आप देखो यहाँ पे करीब करीब 60 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अठारह दो सौ की कॉल पे 88 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अठारह तीन सौ की कॉल पे 66 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। अठारह तीन सौ की पुट पे सिर्फ 13 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अठारह चार सौ की कॉल पे छप्पन लाख का ओपन इंटरेस्ट है। पुट राइटिंग में यहाँ पे सिर्फ 3.9 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अठारह हज़ार सौ की कॉल पे करीब करीब 22 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और 100 पे 59 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है, अठारह दो सौ पचास के ऊपर निकलने पे आपको काफ़ी हद तक शॉर्ट कवरिंग की मदद यहाँ पे आपको मिलती रहेगी। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। फिर Nifty Easily 18,350 तक जा सकता है। ठीक है, इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया।
चार्ट को चलते हैं, डीपली समझते हैं चार्ट के लिए कल के लिए हमारे पास कौन से इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे। तो सबसे पहली चीज़ आती है यहाँ पे 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगाते हैं तो क्लियर कट हमें दिख रहा है कि मार्केट पॉजिटिव साइड पे बिहेव कर रहा है Nifty, थोड़ा बहुत इंटरडे में करेक्शन आता है तो बाइंग में कन्वर्जन हो जाता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये जो कैंडल बनी है ना, ये कैंडल ये कैंडल कहीं ना कहीं मुझे ये एक्सपेक्टेशंस दे रही है कि ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे सकता है, क्योंकि ये काफ़ी बड़ी कैंडल है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी हद तक जिन लोगों की लॉन्ग पोजीशन थी उन्होंने अपनी पोजीशन को छोड़ा और उसके बाद मार्केट ऊपर मूव करने की कोशिश कर रहा है। तो कल के लिए हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। आज के हाई के ऊपर अगर हम ट्रेड करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो हम एक ट्रेंडिंग मूव दिखा सकते हैं और ऊपर जो हमारे पास टारगेट होगा पहला होगा ये हाई जो कि अठारह हज़ार दो सौ चौंसठ का है और दूसरा टारगेट हमारे पास होगा अठारह हज़ार तीन सौ तीस का, ठीक है। ये टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। यानी जैसा कि मैंने आज भी बताया कि हम पॉजिटिव साइड पे ज़्यादा काम करने की कोशिश करेंगे रेदर देन नेगेटिव साइड पे। नेगेटिव हम तभी सोचेंगे जब हम इस लेवल के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेंगे जो कि अठारह हज़ार अस्सी का नीचे। अठारह हज़ार अस्सी के नीचे अगर ये पाँच मिनट की कैंडल क्लोज देता है तो हम यहाँ पे नेगेटिव सोचना स्टार्ट कर देंगे। फिलहाल मार्केट तो आज कंसोलिडेशन कर गया है तो जाहिर सी बात है कल का ट्रेडिंग सेशन एक इंपॉर्टेंट ट्रेंडिंग ट्रेडिंग सेशन हो सकता है। अगर कल नहीं होगा तो परसों डेफिनेटली आपको देखने को मिल सकता है। तो हम एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के बाइंग की साइड पे काम करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई Nifty के अंदर। bank Nifty के अंदर जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है जिसके आसपास ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो जाहिर सी बात है कि आज के हाई के ऊपर अगर bank Nifty सस्टेन करता है, ठीक है, ये दिख रहा है आज का हाई अराउंड 43 यानी 43,400 के ऊपर हम बाइंग करेंगे। टारगेट हमारे पास होना चाहिए अराउंड 43,650 तक का, 630 तक का हमारे पास टारगेट आ सकता है यहाँ पे। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, क्योंकि ये 630 क्या है, ये आपका जो हाई है जहाँ से bank Nifty ने करेक्शन दिखाया था उस लेवल तक ये जा सकता है, ठीक है। यानी कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको करीब करीब Nifty के अंदर ज़्यादा फोकस करिएगा, क्योंकि Nifty अगर मूव करेगा तो काफ़ी अच्छा मूव कर सकता है। bank Nifty में ऑलरेडी काफ़ी अच्छी रिकवरी आ चुकी है, बट स्टिल 300 पॉइंट अगर Nifty bank Nifty चल जाता है तो Nifty भी डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट चल सकता है। इस पॉइंट पे आपको यहाँ पे क्लियरली ध्यान में रखना चाहिए। और पॉजिटिव साइड का व्यू इसलिए है क्योंकि अगर आज के ट्रेडिंग सेशन देखोगे तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में अगर करेंटली आप जाते हो तो देखो डेक्स डेक्स कैक फिटसी में काफ़ी अच्छा मूव है। डेक्स ऑलमोस्ट आपका एक इसने ब्रेकआउट दिया है, जो एक छः सात दिन का कंसोलिडेशन था वो इसने एक ब्रेकआउट दिया है। अगर मैं इसका डेक्स का लाइव चार्ट दिखाऊं जो जर्मनी का मार्केट है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ये देखो ये एक ब्रेकआउट के इंडिकेशन दे रहा है और ऑलमोस्ट डे हाई पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है ना। आज इसने खुलते ही मॉर्निंग में इसमें गैप अप खुला, बाइंग आई है और अभी भी डे हाई पे ही ट्रेड कर रहा है। ऑलमोस्ट डे लो से ही सस्टेन करके ये ऊपर आया है। तो इसका मतलब क्या है, फॉलो अप में बाइंग आ सकती है। तो इसका फ़ायदा क्या होगा कि कल जो बेसिकली यूएस फ्यूचर खुलेंगे तो वो पॉजिटिव साइड पे रिएक्ट कर सकते हैं और पॉजिटिव साइड पे रिएक्ट करेंगे तो हमारा एस nifty भी हो सकता है कल आपको एक गैप अप ओपनिंग दिखाए। करेंटली अगर हम एस nifty की बात करते हैं तो अराउंड अठारह हज़ार दो सौ तिरसठ के आसपास कामकाज कर रहा है। तो जाहिर सी बात है जहां हम क्लोज हुए उसी के आसपास है, प्रीमियम साठ पॉइंट का रह गया यहाँ पे। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। यूएस मार्केट की आज शायद छुट्टी है तो जाहिर सी बात है कल हमें जो यूरो यूएस फ्यूचर से जो सिग्नल्स मिलेंगे थोड़े से और पॉजिटिव के मिलेंगे, तो कल हो सकता है हमारे लिए एक अच्छा ट्रेंडिंग डे बन सकता है। और अगर मार्केट को इस वीक में मूव करना है तो जाहिर सी बात है कल, परसों और तरसों ये तीन दिन कंटिन्यूसली एक मूवमेंट आ सकता है, खासकर हमारे मार्केट के अंदर। और जाहिर सी बात है क्योंकि एक्सपायरी आपकी पाँच छः तारीख के आसपास की एक्सपायरी है, उसके बाद आपकी जो नेक्स्ट सीरीज होगी वो बारह तारीख है। बारह तारीख से पहले आपको थोड़ा सा nifty ऊपर की तरफ मूव करने की कोशिश कर सकता है। Then उसके बाद जो भी सेलिंग आएगी हम उसके लिए भी डिस्कस करेंगे। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पे क्लियरली ध्यान में रखना है, ठीक है। तो bank nifty की आप इस ट्रेंड लाइन पे फोकस करो, ठीक है। आपको ये बेसिकली दोनों लाइन पे फोकस करो, इन दोनों लाइन के निकलते ही आपको एक bank nifty अच्छा खासा मूव दिखा सकता है, ठीक है। और nifty के लिए तो ऑलमोस्ट इसने अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर आज सस्टेन करने की कोशिश करी है। अगर ये परफेक्टली सस्टेन होकर कामकाज करने लगता है तो डेफिनेटली यहाँ पे इसके लिए ऊपर के टारगेट यहाँ पे खुलेंगे, करीब सौ से डेढ़ सौ पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।